नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। उत्तर प्रदेश में yogi adityanath सरकार के दूसरे कार्यकाल के 100 दिन सोमवार को पूरे हो गए हैं। cm yogi adityanath ने 100 दिन के काम का रिपोर्ट कार्ड पेश किया। इसके लिए एक बुकलेट जारी कर सरकार की उपलब्धियों को सबके सामने पेश किया गया। इन 100 दिनों में योगी सरकार की ओर से लिए गए कई महत्वपूर्ण फैसले थे। इन 100 दिनों में योगी सरकार ने पहली कैबिनेट में फ्री राशन के फैसले के बाद राज्य में निवेश लाने के लिए पहली ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का आयोजन किया था। आपको बता दें कि सरकार बनने के बाद सीएम योगी ने एक और बड़ा कदम उठाया था। सीएम योगी ने अपने मंत्रियों और विभागों के लिए 100 दिन की कार्य योजना तैयार की थी। सरकार गठन के बाद 100 दिनों, 6 महीने, 1 साल, 2 साल और 5 साल की कार्य योजना तय की गई है। अब एक नजर डालते हैं इन 100 दिनों में यूपी की योगी सरकार के महत्वपूर्ण फैसलों पर। यूपी में दोबारा yogi adityanath की सरकार बनते ही 100 दिन, 6 महीने और 5 वर्ष का लक्ष्य तय किया गया था। वहीं सरकार ने गन्ना किसानों का 1,74,000 करोड़ रुपए गन्ना मूल्य भुगतान किया। योगी सरकार ने ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी 3 का आयोजन किया, जिसमें 80,000 से ज्यादा का निवेश हुआ। प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने के लिए प्रदेश भर में लोन मेलों का आयोजन किया गया। 100 दिन के अंदर 10,000 पुलिस भर्ती के निर्धारित लक्ष्य को पूरा किया गया। योगी सरकार ने 100 दिन के अंदर अपराधियों और माफियाओं से 844 करोड़ की अवैध संपत्तियां जब्त की। धार्मिक स्थलों से 74,700 लाउड स्पीकर हटाए गए, जिनमें से 17,816 लाउड स्पीकर स्कूल में दिए गए। योगी सरकार ने अड़सठ हजार सात सौ चौरासी अतिक्रमण स्थलों और छिहत्तर हजार एक सौ छियानवे अवैध पार्किंग स्थलों को मुक्त कराया। महिलाओं को बड़ी सौगात देते हुए योगी सरकार ने महिलाओं को मुफ्त गैस सिलेंडर और मुफ्त बस यात्रा की सुविधा प्रदान की। योगी सरकार ने युवा शक्ति को मजबूत किया और छात्र छात्राओं में स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरण किया। 100 दिनों के अंदर 5 नए हवाई अड्डों के संचालन और प्रबंधन के संबंध में एएआई और प्रदेश सरकार के बीच एमओयू साइन हुआ। सरकार के 100 दिन पूरे होने के इस मौके पर सीएम योगी ने कहा कि 2017 के पहले प्रदेश में विकास कार्यों को लेकर बड़ी समस्या थी। यूपी के सामने पहचान का संकट था। केंद्र की लाभकारी योजनाओं को लागू करने में प्रदेश सरकार रुचि नहीं लेती थी, मगर 2017 के बाद इसमें बदलाव हुआ। आज प्रदेश में केंद्र सरकार की हर योजना का लाभ मुहैया हो रहा है। प्रदेश में गुंडों माफिया के खिलाफ व्यापक अभियान चलाया जा रहा है। सीएम योगी ने कहा कि 2017 के बाद से अब तक 844 करोड़ रुपए की अवैध संपत्तियों को बुलडोजर से ढहाया गया है। पॉक्सो एक्ट के तहत 2273 अपराधियों पर कार्रवाई की गई है।
अड़सठ हजार सात सौ चौरासी अनाधिकृत कब्जे और छिहत्तर हजार एक सौ छियानवे अनाधिकृत पार्किंग को मुक्त कराया गया है। चौहत्तर हजार तीन सौ पचासी लाउड स्पीकर्स को धार्मिक स्थलों से हटाया गया है ताकि लोगों को ध्वनि प्रदूषण से राहत मिल सके। तो वहीं प्रदेश स्तर पर 50 माफिया और जिला स्तर पर 12 माफियाओं पर कठोर कार्रवाई की गई है। सीएम योगी ने कहा है कि प्रदेश में ये सब काम बिना किसी शोर शराबे के हुए, ये सरकार के प्रति जनविश्वास का प्रतीक है। समाज के हर तबके ने सरकार का साथ दिया है। देश दुनिया के तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।